Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. सभी बच्चों का स्वागत है। तो स्टार्ट कर रहे हैं हम फिजिक्स की प्रॉब्लम क्लास। इसके पहले हमने फिजिक्स की प्रॉब्लम क्लास में यहाँ तक पेज नंबर 99 के क्वेश्चन सॉल्व कर लिए हैं। बच्चों देखिए क्वेश्चन नंबर 9 यहाँ पे कह रहा है when the planet Jupiter at a distance 824.7 million kilometre from the earth. Okay, तो ये देखिए आप ऐसा मान लो इस क्वेश्चन को कि यहाँ पर ये जुपिटर है। क्या है ये? जुपिटर। जुपिटर एक बड़ा प्लैनेट है और इस बड़े प्लैनेट का जो एक डिस्टेंस दिया गया है 824.7 million kilometre from the earth. यहाँ से ये अर्थ दिख रही है, तो जुपिटर के सामने अर्थ ऐसी दिखाई देगी। तो मतलब एक तरीके से ये जो काम करेगी ये वाले डिस्टेंस है, ये रेडियस है। क्या बेटा ये
Radius.
रेडियस मान लो, और दिस इज इक्वल्स टू कितना है 824.7 मिलियन किलोमीटर। मिलियन मतलब 10 की पावर 6 किलोमीटर। बोलो बच्चों ठीक है, इतने मिलियन किलोमीटर ये डिस्टेंस है।
Yes sir.
The angular diameter from measured to be 35.72। अब देखो बच्चों इसका जो एंगुलर डायमीटर, एंगुलर डायमीटर मतलब ये डायमीटर है, बोलो यस और नो, और ये डायमीटर जितना एंगल प्रोजेक्ट कर रहा है बेटा इसके, वो कितना है 35.72 सेकेंड। मतलब थीटा यहाँ पे कितना दिया गया 35.72 सेकेंड्स। ओके, तो आपको मैंने बताया था पहले लेक्चर में कि सेकेंड को अगर आप बदलना चाहते हैं रेडियन में तो आपको सेकेंड को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ये देखिए, ये देखिए वन सेकेंड में 4.85 point eight five into ten की पावर माइनस सिक्स रेडियन होते हैं। कितने होते हैं?
Four point
4.85 point eight five into ten की पावर माइनस सिक्स रेडियन। इसको अपन ने कन्वर्ट कराया था फर्स्ट वीडियो में।
yes sir.
तो बेटा इसको अब आपके पास कितने सेकंड है? 35.72। कितने? 35 पॉइंट, तो उसमें कितने रेडियंस होंगे?
Seven.
4.85 मल्टीप्लाई बाई 10 की पावर माइनस सिक्स। ओके, मतलब ये आपके पास क्या आ गया?
Yes sir.
ये आपके पास आ चुका है एंगल। क्या आ चुका है आपके पास?
Angle.
एंगल। अब आप जानते हैं एंगल इज इक्वल टू होता arc upon radius, arc upon radius.
Radius.
तो बेटा यहाँ पे आर्क क्या बन रहा है? इसका डायमीटर क्या बन रहा है जो आपको कैलकुलेट करना है।
Diameter.
तो आर्क हो गया डायमीटर और रेडियस क्या बन जाएगी? आर। रेडियस क्या बन जाएगी? आर जो डिस्टेंस है। तो आपके पास एंगल कितना आ चुका है? चलो इस पे लगा दो। तो एंगल आ चुका है 35.72 into four point eight five multiply by ten की पावर माइनस सिक्स। बोलो हाँ या ना?
Yes.
ये एंगल है, ये नो।
Yes.
डायमीटर आपको पता करना है और रेडियस आपके पास कितनी दी गई है, वही डिस्टेंस मिलियन किलोमीटर वाली कितनी है? फोर लिखे ना डिस्टेंस, हाँ eight, eight twenty four point seven into ten की पावर सिक्स है ना।
Yes.
ये देखो ये भी लिखा हुआ है। तो eight twenty four point seven into ten की पावर सिक्स, क्लियर है, है ना।
Yes sir.
और ये आई थिंक ये किसमें किलोमीटर में है, है ना, मिलियन किलोमीटर, मिलियन किलोमीटर।
Yes.
तो चलो मिलियन को अपना मैंने बदल लिया टेन की पावर सिक्स में। तो बेटा जो भी आंसर आएगा हमारा किसमें आएगा? किलोमीटर में आएगा। किसमें आएगा?
Kilometer.
किलोमीटर में। तो बस हो गया, इसको सॉल्व कर लो। तो d इज इक्वल्स टू क्या होगा, इसके साथ ये मल्टीप्लाई हो जाएगा, हो जाएगा ना। तो कुल मिला के eight twenty four point seven into ten की पावर सिक्स, क्लियर ना, इंटू टेन की पावर सिक्स और साथ ही साथ में into thirty five point seven two into four point eight five into ten की पावर माइनस सिक्स।
Yes. Six. Six.
अब ये जो है आंसर इसको किलोमीटर में आप लिख दो तो यही आपका आंसर किलोमीटर में मिल जाएगा।
Yes.
डन।
Yes sir.
चलिए, तो बहुत इजी क्वेश्चन है, नोट कर लीजिए इसको।
ओके गाइज, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो ये क्वेश्चन हो चुका है। अब इसके बाद देखिए फिर से है, हाँ ये क्वेश्चन कल मैंने आपको लाइव क्लास में करा चुका है एक बार, और एक बार फिर से कराए देता हूँ। बहुत ईजी क्वेश्चन है। A laser light beamed at the moon, it takes 2.56 and return after reflection at the moon surface, what will be the radius of the lunar orbit. देखो भाई कह रहा है लूनार ऑर्बिट की रेडियस क्या है। लूनार ऑर्बिट क्या है? जिसमें चाँद चक्कर लगाता है। क्या करता है? चाँद चक्कर लगाता है। तो मैंने इसको डायग्राम से ये बनाया था, एक बार फिर से बना दे बेटा। ये अर्थ है, क्या है ये?
Earth.
अर्थ है, ओके।
Yes sir.
और यहाँ पे चाँद है, क्या है यहाँ पे? चाँद। यहाँ से कोई लाइट गई और लौट करके वापस आ गई, बोलो ये नो।
Yes sir.
तो चाँद ऐसे चक्कर लगाएगा गोले गोले पाथ पे, ये नो।
Yes sir.
तो यही तो इसकी रेडियस हुई, ये नो।
Yes sir. Yes sir.
ये इसकी क्या हो गई?
Radius.
रेडियस। अब क्या कह रहा है, इसको जो लगता है 2.56 सेकेंड लगता है जाके वापस आने में, जाके वापस आने में, मतलब जो टाइम लगा लाइट को वापस आने में वो कितना है?
An.
2.56 सेकेंड है। तो एक तरफ का टाइम कितना हो जाएगा? टी बाई टू, यानी कि 2.56 डिवाइड बाई टू हो जाएगा ना।
Yes sir.
तो इसको सॉल्व कर लो, टू थ्री जा सिक्स, और यहाँ पे आ जाएगा कितना, टू, सॉरी टू वन जा टू, टू टू जा four, one point two eight second हो गया एक तरफ का टाइम।
One one point two eight.
बोलो हुआ कि नहीं हुआ?
Yes sir.
अब कह रहा है बेटा रेडियस निकालो, क्या बताने का कह रहा?
Radius.
रेडियस। तो आप लोग सब लोग जानते हो कि भैया speed equal to distance upon time, बोलो यस नो।
Yes sir.
Speed equal to होता है डिस्टेंस अपॉन कितना?
Time.
टाइम। तो लाइट की स्पीड कितनी होती है? थ्री इंटू टेन की power eight metre per second. Distance आपको निकालना है एक तरफ का, और जो टाइम लग रहा है वो कितना लग रहा है एक तरफ का? Two point five six upon two, मैंने निकाले वन पॉइंट फाइव सिक्स, कितना निकाला है?
Yes sir.
One point five, one point two eight, कितना? One point two eight, one point two eight second हुआ ना।
Two eight.
सो बस क्या है, मल्टीप्लाई कर दो तो d equal to three into ten की पावर एट और मल्टीप्लाई बाई कितना?
Yes sir.
वन पॉइंट टू एट, ये ऊपर चला जाएगा, ये सुनो।
Yes sir.
सो आंसर कितना आ गया? One point two eight into three, three point eight four into ten की पावर एट मीटर आ गया।
Yes sir.
बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है ना, Simple speed equal to distance upon time का कंसेप्ट लगा भाई साहब, आ गया answer question number ten done.
Yes.
बोलो ठीक है।
Yes sir.
चलिए अब आते हैं भाई साहब क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 11 में। हाँ लीजिए, क्या कह रहा है? कह रहा है कन्वर्ट, कन्वर्ट करना हमको 3 metre second inverse, second square, second की पावर माइनस टू तो किलोमीटर आवर की पावर माइनस टू। ओके, तो यार ये तो दो तरीके हैं, या तो आप वो N one U one N two U two वाला केस लगाओ, या तो अपना देसी मेथड है वो कर लो।
Yes sir. Yes sir.
देसी मेथड ज़्यादा सरल है, जैसे 3 मीटर है बेटा, बोलो ये सुनो, और 3 मीटर सेकेंड की पावर माइनस टू को कन्वर्ट करना है किलोमीटर में, बोलो ये सुनो।
Yes sir.
तो भैया 3 तो 3 है, अब 1 मीटर में कितने किलोमीटर होते हैं?
Yes sir.
वन अपॉन थाउजेंड किलोमीटर, हर कोई जानता है, बोलो ये सुनो। सेकेंड में कितने आवर होते हैं भाई? 1 सेकेंड में one upon thirty six hundred hour, क्योंकि 1 आवर में 3600 सेकेंड होते हैं।
Yes sir.
देख लो सबको पता है कि 1 आवर में कितने सेकेंड होते हैं, 3600 सेकेंड होते हैं।
Yes.
सो 1 सेकेंड में कितने आवर होंगे? One upon thirty six hundred hour होंगे कि नहीं होंगे?
One by thirty six hundred. Yes sir.
तो भैया बस हो गया, यहाँ पे सेकंड की पावर माइनस टू है तो मल्टीप्लाई करके one upon thirty six hundred hour की पावर कितना हो गया? माइनस To, बस हो गया, काट कुट डालो, आंसर आ जाएगा।
Minus two.
बोलो क्लियर है ना? अब इसके बाद देखो क्या कह रहा है कि जी की जो वैल्यू दी है 6.67 point six seven into ten की power minus eleven newton metre square पर किलोग्राम स्क्वायर दी गई है।
Yes sir.
आपको कन्वर्ट करना है डाइन में, तो यहीं का यहीं कर दिया जाए भाई 6.67 point six seven into ten की पावर माइनस इलेवन, एक न्यूटन में होते हैं टेन की पावर फाइव डाइन, बोलो होते हैं कि नहीं होते हैं?
Yes sir.
टेन की पावर फाइव डाइन।
Done.
मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं? हंड्रेड, तो हंड्रेड सेंटीमीटर का स्क्वायर।
Hundred.
और एक किलोग्राम में कितने ग्राम होते हैं? थाउजेंड ग्राम होते कि नहीं होते? तो नीचे क्या हो गया? थाउजेंड ग्राम का स्क्वायर। इसको सॉल्व कर दो, जो आंसर आना होगा आ जाएगा। बोलो ये सुनो, तो आप कुल मिला क्या कर रहे हो?
Yes sir.
एसआई को सीजीएस में कन्वर्ट कर रहे हो। लो भाई, मैंने भी ऐसे ही कर रखा है, तो अब तो कोई दिक्कत होने वाली नहीं है क्योंकि मैंने आपको बता दिया।
Yes.
कर लोगे ना?
Yes sir.
एनी प्रॉब्लम बच्चों?
No sir.
ठीक है, तो बस भाई ऐसा कर लेना है, सिंपल है, आप लोग टाइम दे करके कर लेना है ना।
Yes.
अपन को तो क्वेश्चन ज़्यादा करने। अगला क्वेश्चन भाई साहब एग्जाम में बहुत बार आया है, मैं कहूँगा ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, गजब वी I am P है ना, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है।
Yes sir.
क्या कह रहा है देखो भाई, कह रहा है a calorie unit in heat energy is equal to 4.2 joule where 1 joule equal to one, one metre square per second square. We employ system in which mass is alpha kilogram, unit is beta kilogram and time is gamma. What is the magnitude of calorie in terms of new system? तो देखो भैया, 1 calorie equal to 4.2 joule, starting कहां से होगी? 1 calorie equal to 4.2 joule, बोलो यस और no?
Yes sir.
So 1 calorie equal to 4.2 joule ये होता है, ठीक है ना।
Yes sir.
A calorie unit of energy is equal to 4.2 joule, ठीक है ना, where 1 joule equal to इतना। We employ system in which, अब कह रहा है भाई साहब कि आपको ये जूल जो है 4.2 जूल जो होता है, जूल का मतलब होता है एम एल टू टी की power minus two, M L two T की पावर माइनस टू, ठीक है ना।
Yes sir. Minus two. Two. Yes sir.
तो अब कह रहा है कि एम एल टू टी की पावर माइनस टू में जो जूल सिस्टम है इसको कन्वर्ट करना है नई unit में, जिसमें मास की जगह क्या आएगा? अल्फा।
Alpha.
तो भैया कुछ नहीं है, मास की जगह आपको अल्फा किलोग्राम रख देना है, तो एम की जगह पे अल्फा आ जाएगा। एम की जगह क्या आ जाएगा?
Alpha.
Unit length is beta metre, unit of length is beta, तो ये बीटा का स्क्वायर हो जाएगा।
Yes.
बोलो हाँ।
Yes sir.
और टाइम कितना है? गामा, तो गामा की पावर कितना हो गया? माइनस टू, तो आंसर कितना आ गया? 4.2 अल्फा बीटा स्क्वायर गामा की पावर माइनस टू। ये देख लीजिए आंसर हमारा डायरेक्ट आ चुका आ चुका है। और बाकी आपको N one U one N two U two लगाना है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आप ये भी लगा सकते हैं, बट इसमें कुछ था ही नहीं भाई, इसमें कुछ था ही नहीं, है ना।
Yes sir. Yes sir.
उसने कह दिया एन टू निकालना था अपन को, मतलब नई unit, क्या निकालना था? नई unit, याद आ गया ना।
New unit. Yes sir.
तो मैंने आपको बताया था जो फॉर्मूला होता है इसका क्या था, N one U one equal to N two U two.
Yes. Is it two U
तो भैया एन वन की जगह कितना खेल रहा था? 4.2, और जूल की जगह कौन खेल रहा था?
Yes sir.
जूल यानी मीटर, वही एम एल टू टी की पावर माइनस टू, एम एल टू टी की पावर माइनस टू, ठीक है ना।
Yes sir.
और बेटा यहाँ पे आपको जो है एन वन आपको निकाल, एन वन दिया था, ये हो गया equals to N two U two, N two आपको कैलकुलेट करना है, बोलो हाँ।
Yes sir.
और यू टू की जगह जो है फिर से वही अल्फा बीटा गामा आ जाएगा, है ना।
Yes sir.
सो, यहाँ पे लिख दूंगा मैं इसको, जनरली मैं M one L one T one ऐसा देता हूँ, और इसको मैं देता हूँ M two L two T two की पावर माइनस टू, बोलो यस और नो, ऐसा हो गया।
Yes sir.
अब आप एन टू को रोक करके इसके नीचे ले आइए, M one upon M two L one upon L two T one upon T two. अब एम वन की जगह आपको पता है किलोग्राम, क्योंकि एस आई में किलोग्राम चलता है, इसमें कितने किलोग्राम, अल्फा किलोग्राम, इसमें मीटर, इसमें बीटा मीटर, इसमें एस सेकंड, इसमें गामा सेकंड। तो यार आ गया ना, बहुत ही सिंपल है, बोलो पक्की बात है ना।
Yes sir. Yes sir.
सो आंसर कितना आ गया भाई साहब, इसमें आ गया आंसर 4.2 अल्फा की पावर माइनस वन, बीटा की पावर माइनस टू, गामा की पावर प्लस टू। मैंने थोड़ी सी गलती कर दी ऊपर, अल्फा की पावर माइनस वन, हाँ क्योंकि इसको एक्चुअली इधर ले जाएंगे, किसमें ले जाएंगे, इधर, है ना।
Yes sir.
अपन को नई unit में कन्वर्ट करना है, किसमें कन्वर्ट करना है, नई unit में।
नहीं.
तो यहाँ पे आ जाएगा 4.2, ये इधर चला जाएगा तो अल्फा की पावर माइनस वन, बीटा का पावर माइनस टू और गामा का पावर कितना हो जाएगा, प्लस टू, ठीक है ना। ये देखिए कुछ इस तरीके से दिख रहा है, क्लियर है ना।
Yes sir. Yes sir.
हाँ 4.2 किलोग्राम से kilogram cancel, So alpha की पावर माइनस वन हो जाएगा, मीटर से मीटर कैंसिल तो बीटा की पावर माइनस टू और गामा एस से एस कैंसिल तो एस की पावर, गामा की पावर माइनस टू की जगह प्लस टू हो जाएगा।
Yes.
क्लियर है, क्योंकि नीचे से ऊपर जाएगा तो प्लस बन जाएगा। क्लियर हुआ कि फिर से करके दिखाऊं?
Yes sir. Clear.
चलिए बहुत बढ़िया। तो ये गुड क्वेश्चन है बेटा, ये read before exam, IMP exam में आने के लिए बहुत बढ़िया दावेदार क्वेश्चन है ये। Okay, so I will say it, this is very very important question. Done.
Yes sir.
Sir ये मैं होमवर्क
देखिए बच्चों, अगर आपके पास इस टाइप का क्वेश्चन आता है तो मैं हमेशा की सलाह देता हूं कन्वर्जन वाले, आप इनमें स्टार्ट किया क्वेश्चन को इस तरीके से N one U one equal to N two U two, इस तरीके से आप क्वेश्चन को स्टार्ट किया करो। समझ में आ गया ना? इस तरीके से आप क्वेश्चन को स्टार्ट करेंगे तो बहुत आपका फायदा हो जाएगा। अब जैसे इसमें कन्वर्ट करना था, एन वन में दिया था 4.2 जूल, क्या दिया था 4.2 जूल, तो एन वन तो हो गया 4.2। अब इसके बाद जूल मतलब क्या होता है, एम एल टू टी की पावर माइनस टू, तो एम एल टू टी की पावर माइनस टू। और एक्चुअली आपको पता है फर्स्ट सिस्टम है तो यहाँ लगाते हैं वन, यहाँ पे लगाते हैं वन और यहाँ पे भी लगाते हैं वन।
वन।
अब बेटा एन टू आपको पता है नहीं तो एन टू कर दिया, और यहाँ जो सिस्टम होता है वो होता है एम टू एल टू की पावर टू टी टू की पावर कितना माइनस टू। बोलिए क्लियर हो गया।
Yes.
अब आपको 4.2 है, एम वन के नीचे एम टू को ले जाइए, एम वन के नीचे किसको ले जाइए, एम टू को।
एम टू को।
तो यहाँ पे एम वन आ गया है, यहाँ पे एम टू आ गया है, यहाँ एल वन आ चुका है, यहाँ एल टू आ चुका है, ओके, और यहाँ टी वन आ चुका है, यहाँ कितना आ चुका है टी टू। अब यहाँ ये तो पैक हो गया, L one upon L two दोनों की पावर कितनी बेटा माइनस टू, और यहाँ पे भी पावर कितनी है ना ना बेटा यहाँ पे पावर टू थी और यहाँ पे कितनी है माइनस टू, इक्वल टू कितना हो गया एन टू।
Minus two. Minus two. Minus two. N two.
अब देखो बेटा ध्यान से क्या कह रहा है कि इसकी unit, अब थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा यहाँ पे 4.2 जिंदाबाद, कोई दिक्कत नहीं है बेटा। मास जो होता है एसआई में कितना होता है, मास की unit होती है केजी, केजी होती है।
K G में।
अब इसमें जो मास की unit दी गई है वो कितने किलोग्राम है, अल्फा किलोग्राम। कितने किलोग्राम है, अल्फ़ा।
अल्फा।
तो यहाँ पे रखना पड़ेगा अल्फ़ा साथ में किलोग्राम, ठीक है ना, यस हो गया। अगला देखो भाई साहब, यहाँ पे L1 है तो L1 कितनी होती है? मीटर होती है, और यहाँ पे दे रखा है बीटा मीटर, कितना दे रखा है?
मीटर में one metre beta metre
beta metre. देख लो length of unit is beta metre, तो यहाँ पे बीटा मीटर चलेगा, ओके। और पावर कितनी आएगी? टू। और यहाँ पे है भैया वन सेकेंड, और यहाँ पे आएगा कितना?
one second gamma second
gamma second की पावर कितनी आ जाएगी? माइनस two, ठीक है ना, सही है।
minus yes sir
अब इसके बाद आप काट दो इसको, ये कट गया, ये कट गया, ये कट गया, तो आपके पास आंसर कितना आ गया? 4.2, अल्फा की पावर माइनस वन, बीटा की पावर माइनस टू, गामा की power plus two, because gamma upon में था तो नीचे आएगा तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा।
yes sir और सर ये माइनस टू कैसे आ जाएगा बीटा?
चलिए, है ना, तो ये देखिए वन अपॉन बीटा है, ये वन अपॉन बीटा है बोलो, और उसके ऊपर पावर लगा हुआ है टू, तो सबसे पहले अंदर ही अंदर क्या बनेगा?
Yes sir
बीटा की पावर माइनस वन की होल पावर टू, और माइनस वन और टू मल्टीप्लाई हो जाएँगे क्योंकि पावर, तो आंसर कितना आएगा?
yes sir हाँ तब minus
बीटा की power minus two.
yes sir yes sir
Clear है ना बच्चों? चलो भाई, तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। इस तरीके से बहुत ही अच्छा क्वेश्चन और एग्जाम में कई बार आया है सीबीएसई बोर्ड में क्लास इलेवेंथ में, तो इसको करके रखिएगा। चलो भाई अगला क्वेश्चन देखो। हाँ यस, अब डायमेंशन रिलेशन निकालना भाई साहब एस्केप वेलोसिटी का है, तो वेलोसिटी भाई कैसी वेलोसिटी हो? अब body depends on gravity G of the planet, radius R of the planet, okay, dimension relation establish करना यार वही काम है। बोलो v proportional to जी की पावर ए और रेडियस की पावर B, radius की पावर B, बस खेल दो यार, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
yes R B B
देखो v proportional to जी की पावर ए, रेडियस की power B, constant constant हटा करके वैल्यू फाइंड कर लो ए बी की, कर लोगे ना यार, बहुत बार कराया हूं यार, क्या दिक्कत होगी?
B
बोलो बोलो, दिक्कत होगी क्या?
no sir
कितने बार ऐसा क्वेश्चन अपन ने कराया, देखो ना।
और सर ये कौन सी साइन है?
अरे बेटा ये लिखा है v is proportional to, है ना, तो यहाँ पे एक्चुअली इसने थोड़ा सा गड़बड़ कर दी है, तो आप तो अपने तरीके से करो, म्यू फ्यू ले लिया मतलब विजय को, यहाँ कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, आप देखो मैं कर देता हूँ। तो v proportional to सबसे पहले g की पावर a, बोलो यस और नो, और v proportional to radius की पावर b, दोनों को कंबाइंड कर दो, वन और टू को क्या कर दो, combined कर दो, तो कंबाइंड करने से आ जाएगा v proportional to g की पावर a into r की पावर b।
Yes sir combine B
अब बेटा constant v is equal to k आ जाएगा, g की पावर a और r की पावर b, तो वो कांस्टेंट k ले रखा था उसने, है ना, ये बन गया।
yes sir yes yes
अब इसके बाद इसका डायमेंशन ले लो, तो डायमेंशन v ले लिया equal to dimension of k की तो कोई डायमेंशन होती नहीं कांस्टेंट की, g की डायमेंशन, g की पावर a और डायमेंशन ऑफ r यानी रेडियस की पावर कितना b, समझ गए ना।
yes sir नहीं।
अब तो कर लोगे ना। अब v की क्या होती है, एल टी की पावर माइनस वन, बोलो यस।
Minus one yes sir
g मतलब ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन, एल टी की पावर माइनस टू की होल पावर a और r मतलब लेंथ की पावर कितना b, है ना।
minus two B
यार अब तो कर लेना यार, खेल खत्म, एक तो बिल्कुल सिंपल वाला, ऐसे कम से कम पा-, पाँच दस क्वेश्चन तो कर लिया अपन ने, है ना।
yes sir
तो यार ये तो बन गया अपना बच्चे होमवर्क, क्या बन गया, चलो बढ़िया कर देना।
homework
हाँ भाई साहब, express parsec and express in metre ले भाई साहब, अपन को पता है कि one parallactic second one parsec जो होता है वो होता है three point two six light year, कितना होता है three point two six light year.
light year
One parsec equal to होता है three point two six light year, होता कि नहीं होता बोलो भाई साहब।
year yes sir yes sir
One parsec equal to three point two six light year होता है। अब एक तरीका ये है कि या तो आप लाइट ईयर की वैल्यू डाल दो उसमें, लाइट ईयर की वैल्यू डाल दो, जितनी वैल्यू होती है लाइट ईयर की।
yes डाल
दूसरा तरीका है, आप डायरेक्टली इसको याद कर लो कि वन पारसेक में इतने मीटर होते हैं। कितने मीटर होते हैं?
Three point zero eight sixteen metre.
3.08 point zero eight into ten की पावर 16 Metre. समझ गए ना?
Yes sir.
Clear?
Yes sir.
हाँ, ठीक है ना। अब ये पारसेक की डेफिनेशन है, मैंने आप लोग को याद करो, मैंने आपको स्टैंडर्ड डेफिनेशन लिखवाई थी लेंथ की, इसकी, उसकी।
Yes.
ऐसे पारसेक की डेफिनेशन है, parsec is the distance at which average radius of earth orbit sustain an angle of work one arc second, of one arc second.
Second.
तो हालाँकि पारसेक की डेफिनेशन हाँ पूछा है व्हाट इज पारसेक, ठीक है ना। तो पारसेक की डेफिनेशन मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ बढ़िया तरीके से कि पारसेक की डेफिनेशन होती क्या है। इस डेफिनेशन पे मत जाओ, ये उतनी अच्छी डेफिनेशन नहीं है। पारसेक की मैं डेफिनेशन आपको बता देता हूँ क्या होती है। हाँ, पहले मैं बात कर लेता हूँ बच्चों आपसे इसकी वन पारसेक की। तो मैंने बताया था कि वन पारसेक इक्वल कितना होता है, 3.26 लाइट ईयर। कितना होता है? 3.26 Light year.
Light year.
और बेटा वन लाइट ईयर में 3.26 और वन लाइट ईयर में कितनी डिस्टेंस होती है? 9.46 इंटू टेन की पावर 15 मीटर।
Yes sir.
9.46 into ten की पावर 15।
Fifteen metre.
इनकी इतनी प्रैक्टिस कर लो याद हो जाए भाई साहब। One light year equal to 9.46 into ten की पावर 15 मीटर, इतना होता है एक लाइट ईयर में।
Yes sir.
और one light year one parsec equal to होता है 3.26 लाइट ईयर, ये सुनो। तो 3.26 का मल्टीप्लाई कर दो भाई साहब, तो ये आ जाएगा आंसर 3.1 इंटू टेन की पावर 16 मीटर।
Yes sir.
समझ गए?
Yes.
ये कहलाता वन पैरालेक्टिक सेकेंड, ठीक है ना। अब Parsec को मैं डिफाइन कर देता हूं।
Yes.
पारसेक को मैं क्या कर देता हूं?
Define.
Define कर देता हूं। बेटा आपने सुना होगा कि आ, जैसे आपने सुना है one astronomical unit, one astronomical unit, समझ गए ना।
Unit. Yes sir.
One astronomical unit आपने जानते हो, सन की अर्थ से दूरी, सन की अर्थ से लगभग 15 करोड़ किलोमीटर, 15 करोड़ Kilometre.
दूरी। Kilometre.
तो 15 करोड़ किलोमीटर जो है दूरी है, उसको बोलते हैं अपन वन एस्ट्रोनॉमिकल unit. इसका एग्जैक्ट फिगर है 1.496 इंटू टेन की पावर टेन की पावर नहीं, माइनस नहीं आएगा भाई साहब, दूरी तो ज़्यादा है, 1.496 इंटू टेन की पावर 11 मीटर। ये है one astronomical unit, one astronomical unit, समझ गए ना।
Unit. Yes sir.
अब तो क्या बनता है कंसेप्ट? कंसेप्ट ये बनता है कि अगर वन एस्ट्रोनॉमिकल unit का आर्क, वन एस्ट्रोनॉमिकल unit का Arc, clear है ना, One astronomical unit का आर्क जो है, अगर इतनी लेंथ का आर्क, इसकी लेंथ कितनी है वन ए यू, कितनी लेंथ है one A U, अगर किसी सेंटर पर, किसी सेंटर पर इतना बड़ा आर्क जो है, ये सेंटर पर यदि एक सेकंड का, कितने सेकंड का एंगल सबटेंड करता है, कितने सेकंड का, एक सेकंड का एंगल सबटेंड करता है, उस समय जो रेडियस होती है इस आर्क की, वो रेडियस कहलाती है वन पारसेक।
Are. Yes sir. One A एक सेकेंड। एक सेकेंड।
क्या कहलाती है?
One parsec.
हाँ, ये है डेफिनेशन। सो इसकी मैं डेफिनेशन पढ़ दूँ वन पारसेक की। So it is known as the parallactic second. Parsec का पूरा नाम क्या है? Parallactic second.
Second.
It is the radius of a circle, it is the radius of a circle. ये उस सर्किल की रेडियस है, circle at the centre of which, जिसके सेंटर पे एक एस्ट्रोनॉमिकल unit का लेंथ सबसेंड करता है an angle of 1 second. So what is parsec? It is the radius of a circle at the center of which an arc of one astronomical unit length subtend an angle of 1 second. मतलब कि उस सर्किल की रेडियस जिसके सेंटर पर वन एस्ट्रोनॉमिकल unit कितना एंगल बनाए? वन सेकेंड, उस Circle की रेडियस को क्या बोलते हैं?
One second.
One parsec.
One parsec.
Yes, ठीक है ना।
Yes sir.
तो भैया निकाल लो formula, theta is equals to होता है आर्क अपॉन रेडियस। बोले Yes नो।
Radius. Yes.
तो रेडियस के ऊपर जान दो बाबू, चला गया रेडियस ऊपर, तो थीटा इज इक्वल टू आ जाएगा arc upon sorry arc upon theta.
Yes sir. Theta.
तो आर्क कितनी भाई साहब? ये है 1.496 इंटू टेन की पावर 11 मीटर। बोले yes no.
Yes sir.
One astronomical unit मतलब 1.496 इंटू टेन की power 11 Metre divided by angle है, एंगल है, Angle कितना?
Eleven metre. Yes.
वन सेकेंड। एंगल कितना है? one Second.
One second.
अब मैंने आपको वन सेकेंड को कन्वर्ट करना बताया था किसमें? रेडियन में, है ना।
Radian.
तो सेकंड को रेडियन में कन्वर्ट करने के लिए थोड़ी पहले मैंने कराया है कि सेकंड को रेडियन में कैसे कन्वर्ट, फोर पॉइंट कुछ कुछ होता था भाई साहब, है ना। सेकंड को रेडियन में कन्वर्ट किया था क्वेश्चन में, ये देखो कहाँ गया, हाँ ये आ गया बेटा, ये देखो, हाँ one second equal to four point eight five into ten की पावर सिक्स रेडियन। यार याद कर लो, बहुत काम का है। One second equal to four point eight five into ten की पावर माइनस सिक्स Radian.
Radian.
और यार आया कैसे, इसको मैंने फर्स्ट वीडियो में बताया है कि ये बनता कैसे है ना, थोड़ी सी मेहनत लगती है। डिग्री को पहले अपन मिनट में जाते हैं, मिनट को सेकंड में लेके जाते हैं। तो one second equal to four point eight five into ten की पावर माइनस सिक्स रेडियन। बोलो पक्की बात।
Yes sir.
तो आ जाते हैं four point eight five into ten की पावर माइनस सिक्स पे। तो कहाँ गया भाई साहब अपना, ये आ गया, आ गया, आ गया, आ गया, आ गया, हाँ। तो वन मल्टीप्लाई बाई कितना है, four point eight six into ten की पावर माइनस Six, है ना।
Four point eight five eight six minus six.
बस इसका मल्टीप्लाई कर दो। तो बेटा इसको सॉल्व करके आपके पास कितना आ जाएगा, इसको सॉल्व करके आ जाएगा three point one six into ten की पावर सिक्सटीन मीटर। बोलो पक्की बात है ना।
Yes sir. Yes sir.
देख लो भाई, three point three point zero eight, sorry three point zero eight, three point zero eight into ten की पावर सिक्सटीन मीटर।
Eight. Eight.
ये कहलाती है पैरालेक्टिक सेकंड। क्या कहलाती है? Parallactic Second.
Second.
इसी को अपन पारसेक बोलते हैं। बोलो क्लियर है, Any problem?
Yes sir. No sir.
बहुत बढ़िया। हाँ भैया, फिजिकल सीबीएसई से तो हट गया है, ओके। जो सीबीएसई में बच्चे नहीं आए हैं, मतलब जो नीट वीट की तैयारी करेंगे उनके लिए होमवर्क है। बाकी सीबीएसई से राइट नाउ तो कैंसिल हो गया, तो उसको हम बाद में देख लेंगे। चलिए अगला, define light year and express it in metre. भाई साहब लाइट एक साल में जितनी डिस्टेंस चलती है उसको हम क्या बोलते हैं? वन लाइट ईयर। क्या बोलते हैं? वन लाइट ईयर। कितने बार बता चुका हूँ, वन, वन लाइट ईयर सेकेंड नहीं होता बेटा, वन लाइट ईयर डिस्टेंस होती है nine point four six into ten की पावर माइनस टेन की पावर फिफ्टीन मीटर, टेन की power fifteen metre.
Sir जो तीन लाख सेकंड के होते।
Light one year में जितनी डिस्टेंस चलती है उसको निकालते हैं हम वन लाइट ईयर से। समझ गए ना कैसे निकालते हैं बेटा? देखो लाइट एक साल में कितना चलेगी, तो स्पीड इक्वल टू होता है distance upon time, distance upon time. अब भैया लाइट की स्पीड होती है थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड, बोलो हाँ या ना। डिस्टेंस अपन को निकालनी है, डिस्टेंस अपन ने क्या मान ली, एक्स। अब एक साल में, तो एक साल में कितने दिन होते हैं, तीन सौ पैंसठ दिन, बोलो हाँ या ना।
तीन सौ पैंसठ यस सर
तीन सौ पैंसठ दिन में कितने घंटे, चौबीस घंटे।
चौबीस
हर चौबीस घंटे में कितने मिनट, साठ मिनट।
साठ मिनट साठ second
और हर मिनट में कितने सेकंड, साठ सेकंड। बेटा इसको ऊपर ले जाओ, इसको सॉल्व कर लो, आपका आ जाएगा one nine point four six into ten की पावर फिफ्टीन।
fifty
तो इसको ऊपर ले जाओ, okay, so three into ten की पावर एट मल्टीप्लाई बाई तीन सौ पैंसठ था, तीन सौ पैंसठ दिन के चौबीस घंटे, चौबीस घंटे के साठ मिनट, हर मिनट के साठ सेकंड, और यहाँ पर सॉल्व कर लो एक्स, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी nine point four six into ten की पावर फिफ्टीन मीटर।
metre yes sir
समझ गए? तो ये कहलाता है बेटा वन लाइट ईयर। क्या कहलाता है ये, वन लाइट ईयर। चलो भाई कहानी खत्म हो गई। अगला क्या है? हाँ भाई साहब मस्त क्वेश्चन आ गया। देखिए कह रहा है a new unit of length is chosen such that speed of light in vacuum is unity. बहुत बढ़िया। कह रहा है एक नई unit बनाओ, एक नई unit बनाओ, समझ गए ना, एक नई unit बनाओ जिसमें speed of light in vacuum is unity, जिसमें लाइट की स्पीड जो है वो वैक्यूम में कितनी है, यूनिटी है। What is the distance between the sun and earth in term of the new unit if light takes 8 minute and 20 second to cover this distance?
sir one astronomical होगा ना
कह रहा है, बताता हूं बेटा, कह रहा है एक नई unit बनाओ, length is chosen such that speed of light in vacuum is unity. देखो बेटा क्या है, आपकी जो स्पीड ऑफ लाइट होती है उसको यूनिटी बोल दिया है, वैक्यूम में स्पीड ऑफ लाइट को क्या बोल दिया है, यूनिटी बोल दिया।
unity
तो देखो भाई साहब अपने पास फॉर्मूला होता है speed equal to distance upon time, distance upon time. अब भाई साहब स्पीड ऑफ लाइट को इसने नई unit में बोल दिया है वन unit. कितना बोल दिया है, मतलब स्पीड ऑफ लाइट जो है भाई साहब वन unit होती है।
one unit
वैसे होती है थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड, मगर कह रहा भैया हमारी तो नई unit है उसमें तो हम वन बोलेंगे। मतलब जो थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड होता था उसका नामकरण इसने कितना कर दिया, वन unit.
one unit
बड़ी अच्छी बात है भाई, तुम कह दो कोई दिक्कत नहीं है, वन unit. कह रहा व्हाट इज द डिस्टेंस, अरे तो डिस्टेंस निकालना है तो डिस्टेंस का नाम क्या दे दो, एक्स। क्या नाम दे दो, एक्स।
x
और कह रहा है earth in terms of new unit if the light takes eight minute twenty second, अगर लाइट को लग रहा है एट मिनट ट्वेंटी सेकेंड, तो भैया टाइम तो सेकेंड में चाहिए ना, टाइम किसमें चाहिए, सेकेंड में।
second yes sir second
तो भैया पहले एट मिनट ट्वेंटी सेकेंड को हम सेकेंड में बदल लेते हैं, तो आठ मिनट में कितने सेकेंड होंगे, एट इंटू सिक्सटी, हर मिनट में 60 सेकंड तो 8 इंटू सिक्सटी और साथ में 20 तो 480 प्लस ट्वेंटी मतलब कितना हो गया?
yes
500 तो 500 सेकंड तो यहीं आ गए आ गए कि नहीं आए?
Yes sir.
और 500 मल्टीप्लाई बाई वन तो कितना हो गया? 500 सो भैया लिख दो इसको आंसर 500 और unit सेकंड, इसको भूल मत जाना, क्योंकि देखना unit तो है, अब उसकी unit ही unit है।
पाँच सौ।
अब मीटर किलोमीटर कुछ होता तो लिखते कि ना लिखते? तो unit है तो unit तो लिखोगे तो आंसर 500 unit सेकंड, ये निकल आई डिस्टेंस भाई साहब, आंसर 500 unit, ठीक है ना?
Yes sir.
Any problem? तो ये है इसका, हाँ लिखना पड़ेगा 500 unit सेकंड, ठीक है ना? तो ये आंसर होगा, क्लियर है?
Yes sir.
हाँ डिस्टेंस निकल रही है, ठीक है, बिल्कुल सही है, चलिए अच्छी बात है। आगे चलते हैं भाई साहब, लो फिर से आ गया define astronomical unit in metre. तो भैया वन एस्ट्रोनॉमिकल unit क्या होती है? वही पंद्रह करोड़ किलोमीटर।
Yes
तो मतलब पंद्रह करोड़ से मेरे को याद आता one point four nine six into ten की पावर इलेवन Metre.
eleven metre.
एकदम बच्चों वाला क्वेश्चन याद हो चुका है। One astronomical unit equal to one point four nine six into ten की power eleven Metre.
Eleven metre.
खेल खत्म। चलो भाई सब बहुत बढ़िया, ये क्वेश्चन भी हो गया, यहाँ तक आ चुके हैं हम। ओके ठीक है। Express light year in parsec. ओहो भाई साहब, वन पारसेक इक्वल टू होता है three point two six light year, बोलो यस।
Yes sir.
तो one light year equal to हो जाएगा one upon three point two six parsec, हो गया, बस सॉल्व कर दो इसको, समझ गए ना? तो ये देख लीजिए, one light zero point three one, इसको डिवाइड करोगे वन में थ्री का, तो आंसर कितना आ जाएगा? Zero point three one one light parsec, समझ गए ना?
Sir. Yes yes sir.
क्लियर हो गया? यस। तो answer P A R S E C. So one light year equal to three zero point three one parsec, zero point three one parsec, clear है ना?
Parsec. Yes sir.
बस ऐसे ही कर दो और क्या करना है। चलो भाई साहब अगला क्वेश्चन ये मैं करा चुका हूं, find the dimension of A and B in the equation, इतना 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 है, बोलो ये जी हाँ।
Yes sir.
तो ए एंड बी की डायमेंशन निकालनी, तो यार बातों बातों में देख लेते हैं भाई, बी की डायमेंशन किसके इक्वल होगी? एल स्क्वायर के, क्योंकि सेम चीजें माइनस होती हैं, मतलब बी की dimension equal to L square की डायमेंशन बोले तो एल की पावर टू, बोलो यस और नो, एल की पावर टू पक्का, माइनस टू नहीं बेटा टू, देखो एल टू लगा है ना, हाँ क्लियर हो गया ना।
Yes sir. Minus yes sir.
तो बी की डायमेंशन क्योंकि सेम डायमेंशन माइनस होती है, बोलो यस और नो।
Yes sir.
अब चलो भाई साहब निकालते हैं पी, पी मतलब प्रेशर, अब भैया ऊपर बी है और एल स्क्वायर है, तो डायमेंशनली ऊपर की डायमेंशन क्या बनेगी?
Yes
एल स्क्वायर, क्योंकि सेम क्वांटिटी ही तो माइनस होती है, तो डायमेंशनली क्या बनेगी?
L square. Yes yes
एल स्क्वायर, और नीचे क्या बैठा है? ए, ए का पता नहीं है, टी का मतलब क्या होता है? टी, बोलो हाँ।
yes sir.
अब पी मतलब प्रेशर, पी मतलब प्रेशर नहीं पावर है, पी मतलब क्या है?
Power.
पावर। अब पावर की डायमेंशन आपको आनी चाहिए, तो पावर की डायमेंशन कैसे निकलेगा बच्चों? Power equal to work upon time, बोलो yes, power equal to work upon time.
Time.
Work की तो सबको पता होगी, एम एल टू टी की पावर माइनस टू और साथ में एक और टी आ गया, मतलब बन गया एम एल टू टी की पावर माइनस थ्री बन गया ना। तो क्या बन गया बेटा? एल स्क्वायर यहाँ पे बन गया एम एल टू टी की पावर कितना? माइनस थ्री बोलो पक्की बात।
Minus three. Yes sir.
और यहाँ पे ए बैठा है और टी नीचे को टी कर दो।
Yes sir.
बोलो हाँ है ना।
Yes sir.
चलो एल स्क्वायर से एल स्क्वायर क्या हो गया?
Cancel.
कैंसिल। अब देखो अपन को ए ही चाहिए तो ए को ऊपर ले जाओ और बाकी को नीचे ले आओ। बोलो यस नो।
Yes.
तो ए को मैं ऊपर ले गया तो ए आ गया ऊपर और बाकी एल स्क्वायर कुछ नहीं बचा तो यहाँ पे वन। एम नीचे आएगा तो एम की पावर वन। बोलो हाँ पक्का।
Yes sir.
और टी की पावर माइनस थ्री नीचे आएगा और टी के साथ वन के साथ भिड़ जाएगा तो क्या बचेगा? टी की पावर माइनस टू भिड़ेगा ना?
T की power minus two. Yes sir.
तो आंसर आ गया ए इक्वल टू एम की पावर माइनस वन और टी की पावर प्लस टू।
Minus
लो भाई आ गया एम ए की पावर एम की पावर माइनस वन टी की पावर प्लस क्लियर है?
two. Yes.
और हाँ और बी की कितनी आई है? एल एल स्क्वायर आई ना? हाँ बी की कितनी आई है?
Yes sir.
एल स्क्वायर।
L square.
अच्छा होशियारी देखो क्वेश्चन कह रहा है ए क्रॉस बी बताओ। बच्चे छोड़े आएँगे ए और बी निकाल के, है ना? एक नंबर कट जाएगा। देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है? Find the dimension of A cross B मतलब ए जो और बी आया दोनों को मल्टीप्लाई करना।
B.
तो आ जाओ कर देते, कोई दिक्कत नहीं है। ए निकाल लिया अपन ने, बी निकाल लिया, बोलो हाँ। तो दोनों का मल्टीप्लाई करना है।
Yes sir.
ए कितना निकाला था अपन ने? एम की पावर माइनस वन और टी की पावर टू निकाला था।
M की पावर माइनस वन टी की पावर टू. Yes sir.
और बी बी कितना निकाला था? एल की पावर टू।
L की power two.
तो लियो भाई साहब आ गया एम की पावर माइनस वन, एल की पावर टू और टी की पावर कितना?
Two.
टू। आ गया आंसर, कोई दिक्कत?
Yes sir. No sir.
मस्त एकदम। चलो नोट कर लो, है ना? तो ये ए क्रॉस बी हो गया, है ना?
Yes sir.
चलो ऐसे करते हैं अपन क्वेश्चन। चलो भाई साहब अगला, state the number of significant figure 0.007। बताओ भाई कितने सिग्निफिकेंट फिगर? वन।
One second.
कितने हैं?
One.
वन, क्योंकि भाई ये डेसिमल के तुरंत बाद का कोई मतलब नहीं होता। हाँ नॉन डिजिट नॉन निगेटिव के बाद होते तो मतलब होता। अच्छा इसमें कितने सिग्निफिकेंट? थ्री, क्योंकि 2.64 में एक दो तीन बस यही काउंट के, बाकी कोई काम के नहीं है।
नहीं.
तो पहले वाले में आ गया वन, दूसरे वाले में आ गया थ्री, है ना पक्की बात?
Yes sir.
चलो भाई साहब ये क्वेश्चन एरर का है, तो ये तो नीट वालों के लिए होमवर्क है, ये तो आपको करना नहीं है मैंने। हाँ, write the dimension formula of a torque, dimension formula of a torque. तो बच्चों आपको याद होगा कल मैंने बताया टॉर्क की डायमेंशन और वर्क की डायमेंशन सेम होती है, याद है? कल मैंने बताया था ना। और टॉर्क का आपको फॉर्मूला मैं लिखा देता हूँ बेटा। टॉर्क का फॉर्मूला होता है, लिख लो कॉपी में, force multiply by perpendicular distance, perpendicular distance, समझ गए ना?
Distance.
अब बोलोगे टॉर्क क्या होता है बेटा?
Yes sir.
दरवाजे को घुमाते हो घर में, दरवाजा बंद जब करते हो घर का तो घुमाते हो कि नहीं घुमाते हो?
Yes sir.
दो तरीके के दरवाजे होते हैं बेटा, एक चैनल गेट होता है जिसको आप लोग घसीटते हो खींच करके, हाँ या ना?
Yes sir. Yes sir.
तो इसको बोलते हैं स्लाइड करना। क्या बोलते हैं?
Slide कर.
स्लाइड करना। और दूसरा होता है दरवाजा जिसको पकड़ करके एक एक्सल के अबाउट में घुमा देते हो पकड़ के, है ना? ये कुंडा होता है यहाँ पकड़ के घुमा देते हो, ये सुनो।
Yes sir. कुंडी. Yes sir.
तो ये जो होता है इसमें दूसरे तरीके का फोर्स लगता है, इसमें दूसरे।
दूसरी
तो बेटा इसमें जो इसका रोटेशनल इफेक्ट होता है उसको बोलते हैं हम टॉर्क। क्या बोलते हैं?
Torque.
टॉर्क। तो कभी दरवाजा जो घुमाने वाला होता है उसमें टॉर्क लगाया जाता है। क्या लगाया जाता है?
Torque.
और जो चैनल होती है घसीटने वाली उसमें क्या लगाया जाता है? फोर्स।
Force.
क्या लगाया जाता है?
Force.
अगर मैं तुम्हारे कान को पकड़ के खींचूंगा तो क्या लगाऊंगा?
Force.
फोर्स। बट अगर मैं कान को पकड़ के घुमाऊंगा तो क्या लगाऊंगा?
Torque.
टॉर्क। समझ में आ गया ना?
Yes.
हाँ, तो भैया टॉर्क का फॉर्मूला ये होता है फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो फोर्स का formula M L two T की पावर माइनस टू।
होता कि नहीं होता?
Yes sir.
नहीं होता। एम एल टी की पावर माइनस टू होता है। बोलो हाँ है ना?
Yes sir.
अब मल्टीप्लाई बाय डिस्टेंस किसमें होती है? लेंथ में।
Length.
तो क्या बन गया यार? एम एल टू टी की पावर माइनस टू, खेल खत्म। तो इसकी डायमेंशन किसके इक्वल है? वर्क जैसे। किसके जैसे है? वर्क। तो टॉर्क डायमेंशन किसके इक्वल है? वर्क इक्वल है ना?
Yes sir.
अच्छा टॉर्क की unit बताऊँ बेटा, टॉर्क की unit जूल नहीं होती है, भले वर्क के जैसा दिखता है। टॉर्क की unit होती है force for newton, distance for metre, distance for metre.
Meter.
तो टॉर्क की unit याद रखना, टॉर्क की unit होती है न्यूटन मीटर। क्या होती है? न्यूटन मीटर। समझ में आ गया?
Yes sir.
और वर्क में इसी को जूल बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं? जूल। क्लियर हो गया?
Yes.
Actually work भी न्यूटन मीटर ही है, बट वर्क को न्यूटन मीटर नहीं बोला जाता, वर्क को जूल बोला जाता है। वर्क को क्या बोला जाता है?
Joule.
हाँ हाँ, this is called perpendicular distance.
सर ये परपेंडिकुलर
बेटा परपेंडिकुलर का फिजिक्स में साइन ये होता है, पैरेलल का साइन ये होता है। समझ में आया ना? दिस इज कॉल्ड, हाँ मैथ में भी ये कहलाता है परपेंडिकुलर और ये कहलाता है पैरेलल।
Sir math में भी
क्या कहलाता है?
पैरेलल।
पैरेलल। समझ गया ना? ये कहलाता है इक्विवेलेंट टू। क्या कहलाता है?
Equivalent.
Equivalent to, approximate equivalent to, ठीक है ना?
Sir कॉन्ग्रुएंट भी बोलते हैं सर इसे।
हाँ, इसको कॉन्गुरेंट तब बोलते हैं बेटा जब इसके नीचे ये लग जाए, है ना? तो इसको कॉन्गुर, इसको, इसको बोलते हैं अपन कॉन्गुरेंट। क्या बोलते हैं?
Congruent.
कॉन्गुरेंट। और अगर सिंगल ये लगा जाए बेटा इसको बोलते हैं सिमिलर। क्या बोलते हैं?
Similar.
Similar. बहुत बढ़िया। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। परसेंटेज एरर नीट वाले जिंदाबाद भाई साहब, है ना? एरर वाले करेंगे बच्चे, इसको करवा चुके हैं। चलो भाई साहब अगला देखते हैं। हाँ ये भी एरर वाला क्वेश्चन है, तो ये एरर वाला क्वेश्चन होमवर्क बन गया बच्चों के लिए, एरर करेंगे बच्चे। अगला लो भाई साहब फिर से क्वेश्चन ये कूद आया यार, लेंथ वाला यार, कितने बार कर चुका है ना, टू पाई, मगर थोड़ा सा अलग है, मगर थोड़ा सा अलग है भाई साहब, ये इतना आसान नहीं है। देखिए to find the expression for the time period of a simple pendulum, मतलब क्या निकालना है? टाइम पीरियड। क्या निकालना है?
Time period.
Time period. Mass of the bob मतलब पहला मास की पावर कितना? ए, ठीक है ना।
A
दूसरा लेंथ ऑफ द पेंडुलम मतलब टी प्रोपोर्शनल टू लेंथ की पावर कितना? B. Acceleration due to gravity, T proportional to acceleration due to gravity मतलब जी की पावर कितना? सी, है ना।
C.
और चौथा एंगल ऑफ स्विंग, भैया एंगल डायमेंशन लेस होता है, एंगल क्या होता है?
Dimensionless.
तो वो तो हमको कुछ कर नहीं पाएँगे। तो मतलब टी प्रोपोर्शनल टू अगर आप थीटा की पावर सी भी लिख लोगे और जब आप इसकी डायमेंशन तोड़ोगे तो थीटा में क्या होता है? कुछ नहीं आता, मतलब M zero L zero T zero.
T zero.
तो ये तो यूजलेस हो गया। क्या हो गया ये?
Useless.
Useless हो गया। मतलब लड़ाई केवल तीन चीज पे होगी, एक मास पे, एक लेंथ पे और दूसरा ग्रेविटी पे। यस और नो? तो तीन इक्वेशन बनेंगे एबीसी के टर्म्स में, बोलो हाँ या ना?
Yes sir.
Solve कर लोगे? कर लोगे नहीं कर पाओगे? बस वही है यार, T equal to two pi under root L by G बाबू, बोलो हाँ या ना? अरे वही क्वेश्चन बन गया, तीन चीजें थी वहाँ पे, मास, लेंथ और जी, याद आ गया?
Yes sir.
हाँ तो याद हो तुमको पता होगा कि मास की पावर कितनी आती थी, एम की पावर जीरो आती थी, हाँ या ना? एल की पावर कितनी आती थी, one by Two, और जी की पावर कितनी आती थी, माइनस वन।
One by two.
तो फार्मूला बन जाता था T equal to constant under root L by G. ये वही तो क्वेश्चन है यार, तीन बार कर चुके इस क्वेश्चन को, हाँ या ना?
Yes sir.
बस इसने एंगल ऑफ स्विंग डाल के बच्चों को कंफ्यूज करने की गूगली डाल दी, गूगली।
समझ गए ना? तो ये देखो फॉर्मूला याद हो गया ना, T equal to K under root L by G, वही क्वेश्चन है, समझ गए?
Yes. Yes sir.
हाँ, एक्सपेरिमेंट में के की वैल्यू कितनी फाइंड हुई? टू पाई।
Two pi.
और यही लिमिटेशन थी कि जो अ, अपना ये होता है डायमेंशनल एनालिसिस होता है, ये कांस्टेंट की वैल्यू प्रोवाइड नहीं करता है। बोलो समझ में आ गया?
Yes sir.
एनी प्रॉब्लम? चलो भाई सब आ जाओ, खतरनाक क्वेश्चन हो। हम्म, चलिए सीधे इसका आंसर ठोक दिया इसने। हाँ, the momentum P, area and time are taken to be fundamental quantities, then energy has the dimension formula. लियो भाई साहब, मोमेंटम P, एरिया A और टाइम को ले लिया है फंडामेंटल unit.
T.
क्या ले लिया? फंडामेंटल क्वांटिटीज, मतलब एमएलटी की जगह ये हो गया फंडामेंटल मान लिया। तो कह रहा बताओ एनर्जी का डायमेंशन फॉर्मूला क्या होगा? बहुत ही सिंपल है, करते हैं बेटा। P मतलब मोमेंटम, मोमेंटम का फॉर्मूला होता है बेटा मास इंटू वेलोसिटी। बोलो हाँ, मतलब मास इंटू वेलोसिटी मतलब एम एल टी की पावर माइनस वन।
Yes sir.
बोलो हाँ है ना।
Yes sir.
एरिया बोले तो एल स्क्वायर, एरिया बोले तो एल स्क्वायर, और टाइम बोले तो टाइम, कोई दिक्कत नहीं है।
L square.
बोलो यस और नो।
Yes sir.
अब भाई साहब मैं एक काम करता हूं, मैं सबको मल्टीप्लाई करता हूं और मुझे चाहिए किसका? एनर्जी का। किसका चाहिए?
Energy.
एनर्जी। थोड़ा सा जुगाड़ लगा लूं, एनर्जी का डायमेंशनल फॉर्मूला होता है एम की पावर वन, एल की पावर टू और टी की पावर।
Minus two.
तो इतना मेरे को समझ में आ रहा है कि एम की पावर वन चाहिए, मतलब पी की पावर वन चलेगा। पी की पावर क्या चलेगा?
One.
वन। देखो यहाँ पी की पावर कितना? वन है।
One है।
यहाँ पी की पावर कितना है? टू है। खेल खत्म, कभी नहीं हो सकता क्योंकि पी की पावर टू आएगा तो मास दो बार आ जाएगा, आ जाएगा ना, तो लॉजिक लगा लिया।
Yes sir. Yes sir.
यहाँ के पी की पावर वन है ये, तो भाई साहब अपने पास या तो ऑप्शन इसमें से होगा, इसमें से होगा या इसमें से होगा।
इसमें
एक एक करके अपन ट्राई करते हैं। चलो पहला वाला देखते हैं। तो पी की पावर वन, तो पी की पावर वन मतलब, मतलब एम वन एल वन और टी की पावर कितना?
L one minus one
माइनस वन। फिर ए की पावर माइनस वन आया तो, तो ए क्या है? एल स्क्वायर है, तो एल स्क्वायर की पावर माइनस वन मतलब एल की पावर कितना हो गया?
L square
Minus two.
minus two.
भाई ए की power minus one, A की पावर माइनस वन, तो एल स्क्वायर की पावर माइनस वन ही तो हुआ, तो कितना हो गया?
Yes sir. Minus one. Yes sir.
एल की पावर माइनस टू हुआ कि नहीं हुआ? तो ये रख दिया एल की पावर माइनस टू और टी की पावर वन, तो टी कितना है?
Yes sir. Two.
टी तो टी ही है क्योंकि टाइम तो टाइम है।
Yes.
बोलो हाँ या ना, हुआ कि नहीं हुआ?
Yes sir.
ये ए माइनस वन कैसे
ए की पावर माइनस वन कैसे आया? ये तो क्वेश्चन दिया, मैं क्या करूं? A for area, A for area, तो एरिया की पावर, एरिया कितना होता है?
area.
एल स्क्वायर होता है ना, एरिया कितना होता है? एल स्क्वायर, तो एल स्क्वायर की पावर माइनस टू हो गया कि नहीं हुआ?
Yes sir.
पक्का? चलो देखते हैं अब। एम की पावर कितना हो गया? वन। एल की पावर कितना हो गया? दो माइनस का, ओ एल की पावर माइनस वन, बोलो है ना, और टी की पावर वन, तो आना क्या था?
Yes sir.
ये आना था, हाँ या ना?
Yes sir.
गलत हो गया ना, मतलब पहला ऑप्शन नहीं है, मतलब पहला ऑप्शन नहीं है।
Yes sir. नहीं है।
अच्छा, इतनी हरकतों के बाद अपन को समझ में आ चुका है कि यहां पर जो है, यहां पे एल जो है, ये एल की पावर वन जो है, इसको अपन को बढ़ाना पड़ेगा, इसको अपन को जो है, चलो खैर उतना ज़्यादा लंबा दिमाग नहीं लगाऊंगा मैं। पहला आपने चेक कर लिया, कर लिया ना पहला चेक।
Yes sir.
दूसरा वाला हो सकता है कि नहीं हो सकता है, दूसरा वाला होने के कोई चांस नहीं है, क्योंकि मास की पावर टू कूद पड़ेगा। बोलो यस नो।
Yes sir.
अब अपन उम्मीद लगाते हैं तीसरे से। किससे लगाते हैं?
तीसरे।
तीसरे से। तीसरे में पहला क्या है? पी की पावर वन। बोलो है कि नहीं है?
Yes sir.
तीसरे में पहला क्या है? पी की पावर वन।
One.
तो पी की पावर वन, पी कितना है? एम एल टी की पावर माइनस वन। बोलो हाँ।
Yes sir.
और अगला है ए की power minus one by two, A की power minus one by two. बोलो यस।
Yes.
ए की power minus one by two.
Two.
बेटा ए कितना है? एल का स्क्वायर की power minus one by two.
Yes sir.
बोलो यस और नो।
Yes sir.
तो दो से दो क्या हो गया? कैंसिल।
Cancel.
और एल की पावर कितना आ गया? Minus one. ओ ये खेल खत्म हो गया। लेंथ से लेंथ क्या हो जाएगी?
Cancel.
कैंसिल। खेल ही खत्म हो जाएगा, लेंथ बचेगी नहीं, मतलब ती, तीसरा ऑप्शन भी नहीं है।
Yes. नहीं।
अब चौथे ऑप्शन पे आते हैं बेटा, पी की पावर वन मतलब वही एम एल टी की पावर कितना? माइनस वन।
One.
ए की power plus one by two मतलब एल स्क्वायर की पावर वन बाई टू। बोलो यस नो।
Yes sir.
तो टू से टू क्या हो गया?
Cancel.
क्या बच गया? एल बच गया, बच गया।
L. Yes yes.
और टी की पावर में कितना बैठा है? माइनस वन। कितना बैठा है?
Minus one.
है ना?
Yes sir.
तो एक और टी और की पावर कितना? माइनस वन।
One.
देखो आंसर, एम की पावर वन, हाँ है ना?
Yes sir.
लेंथ कितनी बार हो गई? दो बार।
दो बार।
और टाइम कितने बार? माइनस दो बार। एम एल टी की पावर माइनस टू। आ गया आंसर डी, है ना?
Yes sir.
पक्की बात, कोई दिक्कत?
Yes sir. No sir.
तो ऐसे पता करना पड़ता है एक एक क्वेश्चन लगा करके चारों ऑप्शन में देख करके कि कौन सा होगा, ठीक है ना?
Yes.
यस। चलिए, तो करेक्ट ऑप्शन क्या है बच्चा? डी। करेक्ट ऑप्शन क्या है?
D.
डी, ठीक है ना? चलिए अगला question, the displacement of a wave, progressive wave is represented by इतना। ये डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन है, where x is the distance, t is the time. Write the dimensional formula for omega and k. बहुत शानदार। Write the dimension formula for omega and k.
K.
तो कह रहा है कि ओमेगा और के का डायमेंशन फॉर्मूला लिखो। मैंने बताया था बेटा साइन के अंदर जो भी होता है वो कांस्टेंट होता है, होता है कि नहीं होता?
Yes.
क्योंकि साइन के अंदर थीटा आता है, थीटा कांस्टेंट होता है। मतलब omega t minus k x की जो डायमेंशन आएगी वो आएगी कांस्टेंट, मतलब M zero L zero T zero. बोलो है ना?
Yes sir.
मतलब इसकी भी डायमेंशन, इसकी भी डायमेंशन दोनों की सेम होगी, क्योंकि सेम डायमेंशन की क्वांटिटी ही माइनस होती है।
Yes sir. Yes sir.
मतलब ओमेगा टी की डायमेंशन कितनी आएगी बेटा? M zero L zero T zero. Agree की नॉट एग्री? अब भैया टी को नीचे जान दो, ओमेगा को रोक लो, तो ओमेगा को रोक लिया और टी को नीचे जान दिया तो ऊपर है M zero L zero T zero और नीचे टी की पावर वन, तो ऊपर आ जाएगा तो कितना बन जाएगा?
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
M zero L zero T की पावर माइनस वन।
T की power minus one.
बन गई पहली डायमेंशन ओमेगा की। बोलो क्लियर?
Yes sir.
अब बात करते हैं के एक्स की। किसकी बात करते हैं? के एक्स की। अब भैया के एक्स भी तो वही है, ओमेगा मतलब माइनस हो रहा था ना, तो वो भी तो डायमेंशन लेस ही होगा, क्योंकि है तो डायमेंशन लेस, तो M zero L zero T zero.
Yes sir.
बोलो यस और नो।
Yes sir.
के का रोकना है, एक्स को नीचे जान दो, एक्स क्या है? डिस्प्लेसमेंट। एक्स क्या है?
Displacement.
डिस्प्लेसमेंट। तो M zero L zero T zero upon displacement मतलब एल, तो बोलो आंसर कितना आ गया?
Upon L.
एम जीरो एल की पावर माइनस वन टी की पावर, ये देखो आंसर आ गया, आ गया ना, खेल खत्म।
L minus one T. Yes sir.
ये है नीट के क्वेश्चन बच्चों, ये है नीट के question. Which of the following pair physical quantities does not have the same dimension? कह रहा किसमें same dimension? Work and torque आज ही पढ़ाया, सेम होता है, होता है कि नहीं होता है?
Same है इसमें सेम है।
Angular momentum and Planck constant, बेटा याद रख लो इसका सेम होता है।
है ना? एंगुलर मोमेंटम और प्लांक कांस्टेंट का भी क्या होता है?
Same.
टेंशन एंड सरफेस टेंशन, इसकी अलग अलग होती है बेटा। टेंशन कहलाता है फोर्स और सरफेस टेंशन होता है force per unit length, force per unit length.
Length.
तो आंसर करेक्ट होगा इसका सी। क्या होगा?
C.
सी। क्लियर है?
Yes sir.
पक्का?
Yes
बता देता हूं बेटा, टेंशन का मतलब होता है फोर्स, टेंशन का मतलब होता है फोर्स।
Force.
और सरफेस टेंशन बेटा अगर आपने किताबें खोल के पढ़ी हैं जो मैंने आपको नोट्स दिए थे, वो होता है बेटा force per unit length, force per unit length.
Length.
ठीक है बेटा, आ गया समझ में?
Yes sir. Yes sir.
चलो बहुत बढ़िया। अगला वर्नियर स्केल्स में को साइड ये एरर वाला पार्ट है, फुल फाइव मिलीमीटर है।
Microscope.
हाँ बेटा सुनो, जो वर्नियर स्केल होता है, वर्नियर कैलिपर्स या वर्नियर स्केल, जैसे बेटा समझो आपकी जो एक मीटर की आपकी जो स्केल है, आपका मेन स्केल है, बोलो यस और नो, वो सबसे छोटी unit क्या नाप सकती है?
Yes sir. Yes sir.
One millimetre, one millimetre.
One millimetre metre.
तो वन मिलीमीटर क्या होता है बेटा? ये एक सेंटीमीटर होता है।
Yes sir.
एक सेंटीमीटर का दसवां हिस्सा, एक सेंटीमीटर का दसवां हिस्सा कहलाता है वन एम एम।
दसवां हिस्सा।
तो जैसे ये जो होता है छोटा सा, इसको बोलते हैं हम वन एम एम।
One M M.
क्या बोलते हैं?
One M M.
One M M. आई बात समझ में?
Yes sir.
अब जो वर्नियर कैलिपर्स होता है, इस वन एम एम के भी हंड्रेड पार्ट शुद्ध कर सकता है। कितने पार्ट?
Hundred.
हंड्रेड पार्ट, मतलब वन एम एम को हंड्रेड प्लेस तक करेक्ट नाप सकता है। तो आंसर कितना हुआ? Zero point zero one M M.
M M.
समझ गए ना?
Yes.
तो आपसे पूछेगा कि जो वर्नियर कैलिपर्स का जो लीस्ट काउंट होता है वो कितना होता है, तो आंसर है zero point zero one M M.
M M.
Least count मतलब शुद्धता से जहां तक आप मेजर कर सकते हो। ठीक है, कोई दिक्कत?
Yes sir.
हाँ चलिए, खैर इस पर एक, अभी इसको ड्यू करते हैं, इस पर एक कभी लंबी बात करेंगे वर्नियर के एक्सपेरिमेंट पर। उसके लिए पहले मेरे को आपको वर्नियर पूरा पढ़ाना पड़ेगा, देन बाद में उस पर बात होगी। हाँ भाई साहब, then give the equation of dimension rotational kinetic energy है भैया, काइनेटिक एनर्जी मतलब एम एल टू की पावर माइनस टू। स्ट्रेन बता चुके हो dimension less, Yes और नो?
Yes sir. Yes sir.
तो kinetic energy, energy and energy चाहे कैसी भी हो, एम एल टू टी की पावर माइनस टू और बाकी तो डायमेंशन लेस है।
Dimensionless.
चलो बड़ी अच्छी बात है। एरर वाला क्वेश्चन, होमवर्क। चलिए, can a physical quantity have its unit but still be dimensionless? क्या ऐसा हो सकता है कि इसकी unit है मगर डायमेंशनलेस हो? हाँ भाई साहब, एंगल, एंगल, एंगल मैंने बताया था इसकी unit है मगर डायमेंशन लेस है, बोली ना, होगा ना बात?
Yes sir है। Angle. Less. Yes sir. Yes sir है।
हाँ ठीक है। तो एंगल जो है डायमेंशन लेस है मगर इसकी unit है। Differentiate between systematic error and random error. बेटा ये एरर का पार्ट है, है ना, तो ये आपको करना तो है नहीं, है ना, ये आपका नीट वाले सिलेबस में चला गया है सीबीएसई सेट के। तो सिस्टमैटिक एरर और रैंडम एरर बेटा दो प्रकार की एरर, एरर यानी गलतियां होती हैं। सिस्टमैटिक एरर, सिस्टमैटिक एरर ऐसी एरर होती है जो ट्रेंड में आ जाती है, समझ गए ना? जैसे मान लो आपका कोई इंस्ट्रूमेंट है और वो गलत है, क्या है?
गलत है।
गलत है, समझ गए ना?
Yes sir.
गड़बड़ हो गया थोड़ा सा। या आप मान लो आप, अ, कोई फार्मूला लगा रहे हो, उसमें फार्मूले में आपने कुछ डिजिट प्लस टू कर दिया आपने ऐसा कुछ गलती से, तो आप जो भी सॉल्व करोगे आपका आंसर हमेशा क्या आएगा? प्लस टू करके आएगा।
Yes sir.
Yes और नो?
Yes sir.
आपका आंसर क्या आएगा?
Plus two.
Plus two करके।
Yes sir.
जैसे आप इंची टेप से मेजर कर रहे हो, आपको किसी ने बताया नहीं कि स्टार्टिंग से मेजर करना हो तो आप थोड़ा आगे से मेजर कर रहे हो, तो आपकी रीडिंग हमेशा ज़्यादा देगा वो। क्या देगा? तो ऐसी error, error which deviation from true value tends have a fix size, जिसमें हमेशा फिक्स साइज का एरर आए, उसको हम बोलते हैं क्या?
ज़्यादा देर।
सिस्टमेटिक एरर। क्या बोलते हैं?
सिस्टमेटिक।
सिस्टमेटिक एरर को भैया जानकारी होगी तो रिमूव कर लोगे, मगर रैंडम एरर, रैंडम एरर जिनका सोर्स पक्का पता नहीं है और क्या है, इरेगुलर टाइप की एरर है कि फिक्स नहीं कि इतना ही ऐड होगा, समझ में आया ना?
यस। बढ़ भी सकता।
जैसे हाँ बढ़ भी सकता है घट भी सकता है। जैसे भाई आपने मैदान में किसी बच्चे को नापने को दे दी जमीन कि बेटा खो खो का प्ले वो हो रहा है, स्पोर्ट होने वाला है, चलो वो नापो डिस्टेंस, बोलो हाँ।
Yes sir.
अब भैया बड़ा बच्चा तो एकदम खींच के रस्सी पकड़े हुए है, छोटा बच्चा बेचारा ढील दे दिया, तो छोटे बच्चे की जो लेंथ बनेगी कम बनेगी, बड़े बच्चे की क्या बनेगी, ज्यादा बनेगी।
Yes. Yes. ज़्यादा।
दूसरा बच्चा आया वो और तरीके से पकड़ा, तीसरा बच्चा आया उसने और तरीके से पकड़ा, तो इसको बोलते हैं रैंडम एरर। क्या बोलते हैं?
Random error.
Random error. तो रैंडम एरर जो होता है उसको पता लगाना बड़ा मुश्किल होता है कि यार ये कांड किसने किया, समझ गए ना?
Yes sir.
तो भैया सिस्टमेटिक एरर को तो रिमूव कर सकते हो आप, मगर रैंडम एरर में इरेगुलर पैटर्न होता है, समझ गए ना?
Yes.
तो इसलिए इनको रिमूव करना इतना आसान नहीं होता, बस इनको कम कर सकते हो। क्या कर सकते हो? इनको कम कर सकते हो। तो they can be minimise, they can be Minimise.
Minimize.
अगला क्वेश्चन भाई साहब, सिग्निफिकेंट फिगर रखने five point three double zero into ten की पावर थ्री, बताइए कितने सिग्निफिकेंट? आपका कहना है four significant figure, very good बेटा, बिल्कुल सही, four significant figure, because non zero के बाद डेसिमल काउंट में लिए जाते हैं। सो वन टू थ्री फोर, बोलो बन जाएगा, बहुत मस्त।
Yes sir.
डायमेंशनल एम एल की पावर माइनस वन टी की पावर माइनस टू, बता दो भाई किसका है? पावर, पावर का है पक्का कि प्रेशर का है?
पावर का। Yes sir.
हाँ प्रेशर का है। किसका है?
प्रेशर और एनर्जी
प्रेशर का है, समझ गए ना? प्रेशर, हाँ प्रेशर या energy per unit volume, energy per unit Volume.
volume.
तो ये नई चीज आ गई energy per unit volume, but pressure तो आप जानते ही हो भाई साहब, प्रेशर इक्वल टू होता है फोर्स पर यूनिट एरिया, बोलो हाँ, फोर्स एम एल टी की पावर कितना, माइनस टू, और एरिया एल स्क्वायर, तो देख कैंसिल हो गया, तो एम एल की पावर माइनस वन टी की पावर माइनस टू, याद कर लो मेरे बाबू, एम एल की पावर माइनस वन टी की पावर माइनस टू हो गया प्रेशर।
Minus one minus two.
बोलो yes no. S I unit of angular velocity, S I unit of angular velocity, थोड़ा मैंने बातों बातों में फार्मूला पढ़ाया था बेटा, एंगुलर वेलोसिटी का फार्मूला होता है एंगुलर डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, याद आया?
Velocity. Yes sir.
एंगुलर डिस्प्लेसमेंट किसमें नापा जाता है? रेडियन में, और टाइम को किसमें नापते हैं? सेकंड में। बोलो यस और नो, तो आंसर क्या होगा?
Yes.
Radian per Second, radian per second.
Second.
Clear हुआ?
Yes.
चेक द डायमेंशनल कंसिस्टेंटी, भाई कर चुके हैं, कंसिस्टेंट होता है, यस और नो। लेफ्ट हैंड की डायमेंशन राइट हैंड की क्या आती है? इक्वल आती, कर चुके हो ना बाबू, पक्का?
Yes sir.
हाँ अगला क्वेश्चन मेरे से पूछा था भाई साहब ने कि सर हमने वो जो लैब में लिया है why we use a platinum iridium alloy का सिलेंडर हमने प्लेटिनम और इरिडियम का ही क्यों यूज़ किया है? लोहे का सिलेंडर क्यों नहीं रख लिया वहाँ पे प्रोटोटाइप हाँ रस्ट हो जाएगा ऑक्सीडेशन हो जाएगा टेम्परेचर से इफ़ेक्ट होगा, दुनिया भर की बातें होंगी।
सर वो रस्ट हो जाएगा जंग लग जाएगा।
बोलो हाँ है ना?
और सर उसका वेट भी कम हो जाएगा ना रस्ट होने के कारण।
हाँ यस बिल्कुल सही बात है। तो ये जो एलॉय होती है it is less affected by temperature variation ये जो टेम्परेचर वेरिएशन से क्या होती है इफ़ेक्ट नहीं होती है। मतलब तापमान बढ़ने से, तापमान घटने से इनमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
नहीं यार
और दूसरी चीज़ it is non corrosive मतलब इनमें जंग नहीं लगता है, इसलिए वियर टीयर नहीं होगा।
नहीं लगता।
इसलिए वियर मतलब खराब नहीं होगी।
यस सर खराब।
वियर मतलब खराब नहीं होगी। बोलो आगे समझ में, पक्की बात।
Yes sir
चलो। देख रहे हो 162 स्लाइड पे आ चुके हैं भाई साहब, फुल स्पीड में कार्यक्रम चल रहा है। It has been suggested that for liquid S की पावर थ्री बी की power four equal to K is a constant where S be surface tension B is compressibility show that K is not a dimensionless constant लो भाई साहब, कह रहा कि शो करो कि जो के है वो डायमेंशनलेस कांस्टेंट नहीं है। तो भैया अपने पास दो चीजें हैं, S S for surface tension, S for surface tension.
surface tension
तो बेटा सरफेस टेंशन की डायमेंशन ये होती है, बोलो यस और नो।
L zero T minus
और बल्क मॉडुलस की डायमेंशन ये होती है, बोलो यस और no.
yes sir
bulk modulus की डायमेंशन क्या होती है, ये होती है।
ये
अब इनको याद करना पड़ेगा आपको, जब आएँगी तो आएँगी।
yes sir
सरफेस टेंशन तो मैंने अभी आपको बता दिया कैसे निकालते हैं। सरफेस टेंशन इक्वल टू होता है force per unit length, force per unit length.
length
Force की होती है एम एल टी की पावर माइनस टू और लेंथ की होती है एल, बोलो हाँ है ना, एल से एल कैंसिल, कितनी आ गई, एम टी की power minus two, M T की पावर, ये देख लो भैया एम टी की पावर माइनस टू है कि नहीं है, क्लियर हुआ।
yes cancel minus yes yes sir सर एक बार बल्क मॉड्यूलस समझा दीजिए।
बल्क मॉडुलस की डायमेंशन होती है बेटा प्रेशर की डायमेंशन, वही इलास्टिसिटी कोफिशिएंट की।
Yes sir
तो प्रेशर की डायमेंशन क्या होती है, एम एल की पावर माइनस वन, टी की पावर माइनस टू, हाँ है ना।
yes sir
तो अपन के पास बीटा बल्क मॉडुलस का कह रहा है, वो कह रहा है कि जो है and beta is the compressibility, क्या होता है कंप्रेसिबिलिटी।
compressibility
तो बीटा, बीटा मतलब कंप्रेसिबिलिटी, और कंप्रेसिबिलिटी का मतलब होता है one upon bulk modulus, one upon bulk modulus.
bulk modulus
तो बल्क मॉडुलस यानी प्रेशर, मतलब एम एल की पावर माइनस कितना था, वन, हाँ माइनस वन, और टी की पावर माइनस टू, हाँ है ना।
Minus one T
yes sir
तो ये आ गई उल्टी डायमेंशन, बोलो ये सुनो, बीटा की आ गई।
yes sir yes sir
अब कह रहा है एस की पावर थ्री करो और बीटा की पावर चार करो, मतलब इसकी डायमेंशन पावर थ्री कर दो और इसकी कितनी कर दो, चार कर दो, और सॉल्व करो, बताओ कितना आ रहा है।
चार।
तो भैया सॉल्व किया, बोलो यस।
यस सर
तो देखो इसमें एम की पावर कितनी आई, माइनस वन।
माइनस वन
भैया कह रहा, कह रहा है कि बताओ के जो है डायमेंशन लेस होगा, नहीं होगा, क्योंकि अगर के डायमेंशन लेस होता तो एम की पावर जीरो, एल की पावर जीरो, टी की पावर जीरो आता, बट ये तो जिंदा है सबके सब, बोलो हाँ है ना।
नहीं होगा। ज़ीरो हो जाता। Yes sir
तो इस तरीके से हो गया ये भी क्वेश्चन क्लियर है, बोलो बन जाएगा, ठीक है ना।
yes sir
अब भाई साहब ये हैं अपने टेस्ट पेपर, क्या है अपने टेस्ट पेपर।
test
कल अपन को सबको बच्चों को ये पूरे टेस्ट पेपर लगा करके लेके आने हैं एक तरफ से, ठीक है ना।
yes sir
ये लास्ट हो गया चैप्टर, लगभग एंड में आ गए भाई साहब अपन, अपन आ चुके हैं 167 पे, लगभग सोलह दूने बत्तीस होता है, तो आधे पे आ चुके हैं।
yes sir
अब यहाँ से जितना मैंने पढ़ाया है बेटा उसका टेस्ट शुरू है, तो पहले आपको ये जो टेस्ट है, मैं इसमें इतना कह सकता हूँ कि जितने मैं क्वेश्चन अब आने वाले आपके टेस्ट में दूँगा, मैं इन्हीं आगे वाले टेस्ट में दूँगा। इसमें पाँच टेस्ट हैं। कितने टेस्ट हैं?
पाँच
पाँच टेस्ट। और मैंने अच्छा क्या ही किया कि भैया इसमें मैंने इनके सोल्यूशन भी डाल रखे हैं। तो आपको हर एक क्वेश्चन करना है एरर वाला छोड़ करके, और साथ में उसका सोल्यूशन बनाना है। क्या बनाना है बेटा?
solution yes sir
solution. समझ में आ गया? तो हर एक क्वेश्चन करिए और एक सोल्यूशन बनाइए, है ना।
yes sir
एक भी क्वेश्चन बच्चों आपसे छूटना नहीं चाहिए। ये शीट देने का मतलब है एक भी क्वेश्चन आपसे छूटना नहीं चाहिए।
नहीं चाहिए।
समझ गए ना? तो चलिए आज की क्लास को यहीं पर फिनिश करते हैं, है ना।
Yes yes sir
और आप कल इसको क्वेश्चंस को पूरे करके लेकर के आइए, है ना।
yes.
चलिए धन, ओके, थैंक यू.